हेलो एब्रीवन वेलकुम टू हैपई कार्णिंग 7 जून दोजार थीस हुई है थोड़ा सा गार्डर में घूम लेते हैं और देखते हैं क्या क्या हो रहा है थोड़ी से अर्वेस्टिंग भी करेंगे और बايके के प्लांट्स कैसे हैं वो भी देखते हैं निया क्या क्या हो रहा है कुछ से मैंने कटें लाए ते वो भी देखते हैं कर दो प्लारी कितले का संबूस्ट मिक्स ने लॉवन से उसी वह भाग जोता हैं दिए और डिधा को साइड़an प्लांट्स इसमें किरसे रनर्स बन रहे हैं तो फ्लारिंग होगी यह सारे जो है एक बड़े अमरूद के पेड़ के नीचे पनप रहे हैं फैमिली की तरह बड़ा डायमिटर वाला पॉर्ट है तो उसमें है यह सारे इसके बाद आगे बढ़ते हैं यह डेली है डेली एकी दिन खिल रहा हैं और बाकी जो बड़ बनी हुई है वो तो कुलेंगी अपना टाइम आने पे वो जरूर खिलेंगी बरसों जैसे मैने विड्यो शेयर किया तो उसमें कहा कि कल दो flower खेलेंगे तो चुछ वर्ट हो रही है अज इसमें ऑर कल फिर से यह एक विडियो में मैं ने इस बेल को morning glory बोल दिया जब कि यह प्राजिता की बेल, जोकि मैंने सीड से ग्रूव की हुई है और इसके सीड मुझे किसी ने ौटू जू है तो यह अप राजिता है, not morning glory, वो भी almost ऐसा ही फूल होता है, और इसके बाद यह पीस लीली है, यह मैंने भरपूर गर्मी के दिन में इसको report किया, और इस चार दिन के बाद भी देखो, बहुत अच्छा तंदरुस्त है उसी तरह, तो आप अगर ऐसी गर्मी में report करना चाहते यहां पर विंका की cutting लाई थी, वो भी चल पड़ी है, creeping Charlie वो भी बढ़िया चल रहा है, हिबिसकस बहुत पहले लगाया था फबरी में, उसकी तो एक बर्ड यहां लगी, फूल बना और वो गिर गए, एक ही दिन रहती है तो केबर में नहीं शूट कर पाती है उसको, इसकी जड़ें एक्सपोज होगी उस टाइम तो यह नहीं लग पाया, तो जब कभी आपने करना है रिपॉर्ट कोई प्लांट तो इसको बिन्या जड़ें एक्सपोज किये ही रिपॉर्ट करिए, गर्मियों के दिनों में especially, और इसने क्या क्या है कि मैंने देखा कुछ सीड़ें होगे, कुछ सीड़ पॉट्स अभी इसमें लगे हुए थे और उनमें पके हुए सीड़ें तो उनको मैं ओपन करके यहीं पे फैंक रहे हो इसी गंबले में तो भागया में होंगे इसके फूल डार्क मजंटा सा जो कलर होता है वहले फूल थे तो वहले फूल हमा के बढ़ते हैं मालबर स्पिनेच की कटिंग लगाई थी वह ठीक लग रही है तंदृस्त लग रही है ऐसा नहीं लग रहा कि गली हुए है पर उसके सीड़ का भी कोई नाम निशानी बहुत सारी सीड़ भी यहां पे फैंके थे और मेरे व्यूवर्स नहीं मुझे पताया कि वह पके हुए राइप सीड़ हैं अब चलते हैं सेकंड फ्लोर पे वहां पे पालक है और कद्दू की बील को बाई चांस देख लिया मैंने तो वहां फूल बनने वाला कल खिलेगा जरूर यह और यहां पे भिंडियां बहुत सारी लगी हुई हैं बहुत सारी नहीं हैं ठीन चारी है तो वह भी हर्वेस्ट कर लेते हैं थोड़ी से पालक थोड़ी सी बिंडिया और आगे बढ़ते हैं आगे हैं थोड़ी से टcando दो टीनी ही हैं जबहें हैं क्योंकि वह वरिःद हो चुके हैं पादहीं तो यह इनका लास्ट है एक बाढ़्दा तो बिल्कुल् पूरा सीजन है कॉसमोसका और यहां पे छोटी सी भिंडी यह भी हर्वेस्ट कर ली और इसके अतिरिक्त यहां पे पौधों के नीचे बड़ी सारी पालक है बड़ी सारी आप समझी यह होगी कि थोड़ी सी है तो बहुत सादा मैंने सबजियां लगानी रखी हैं बड़ी सार सब्सक्राइब करने की कोशिश की और पालक जो है उनके नीचे जुर्मुट के नीचे बड़ी अच्छी ग्रोव कर रही है तंदरुस्त है साफसुत्री बिल्कुल इंसेक्ट पैस्ट का कोई उसके उपर नामनिशान निया तो यह छोटा सा हर्वेस्ट है तो आई होप अच्छा लगा होगा एसी वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा पॉर्चुला का लगा था एक ग्रो बैग में तो वह भी साथ में आ गया उसको कहीं लगा दूगी यह फ्री का प्लांट पार्क से इसकी कटिंग लाई तो फ्री के पॉर्द सेव करने की कोशिश करिए हैं है फिक गार्णिंग टू अल अफ यू और में चैनल को सब्सक्राइब शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा